Good morning everyone, welcome back to my channel Dhruv ji English class. आज की इस वीडियो में आप जानेंगे bsc nursing का काउंसलिंग कब होगा। ठीक है, काउंसलिंग का सभी लोग इंतज़ार कर रहे हैं, तो काउंसलिंग कब होगा इसको देखेंगे। इसके बाद बात करेंगे काउंसलिंग के दिन आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा काउंसलिंग करवाने के लिए, ऑनलाइन काउंसलिंग करवाने के लिए, और देखेंगे कितना सीट है और आपका रैंक जैसे ज़्यादा है तो आपको सीट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। ठीक है, तो एक देखिए नोटिफिकेशन आया है संचालनालय चिकित्सा शिक्षा विभाग की तरफ से। इसमें कहा गया है छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल व्यापम रायपुर द्वारा प्रेस वर्ष 2022 हेतु BSc nursing, MSc nursing, post basic BSc nursing पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु प्रवेश परीक्षा का आयोजन किया गया था। उपरोक्त पाठ्यक्रमों का परीक्षा परिणाम छत्तीसगढ़ व्यापम द्वारा घोषित किया जा चुका है। अभ्यर्थी छत्तीसगढ़ व्यापम की website C G Vyapam dot C G state dot government dot in पर जाके देख सकते हो। आप लोग सब देख लिए हो। उपरोक्त पाठ्यक्रमों के परीक्षा परिणाम इस कार्यालय में प्राप्त हो चुके हैं, यानी कि जो व्यापम है वो पूरा जानकारी चिकित्सा विभाग को दे चुका है। वर्ष 2022 हेतु BSc nursing, MSc nursing, post basic BSc nursing, diploma in psychiatric nursing and एवं जीएनएम पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु प्रवेश नियमानुसार इस संचालनालय के द्वारा गठित काउंसलिंग समिति के द्वारा किया जाएगा। ठीक है, जो प्रवेश है वो काउंसलिंग समिति के द्वारा किया जाएगा। अतः शीघ्र ही आवंटन एवं प्रवेश हेतु पंजीयन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। जो अभी काउंसलिंग का डेट नहीं आया है लेकिन शीघ्र ही शुरू की जाएगी। तो ये जो है काउंसलिंग आप लोगों का लगभग 1 अगस्त से शुरू होगा। ठीक है, इस हफ्ते के लास्ट में या तो 1 अगस्त को काउंसलिंग शुरू हो जाएगा, अभी नोटिफिकेशन आएगा। अतः समस्त इच्छुक अभ्यर्थी को सूचित किया जाता है कि छत्तीसगढ़ नर्सिंग पाठ्यक्रम प्रवेश नियम 2019 का अवलोकन कर प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ करें। ठीक है, तो आपको जो नियम है प्रवेश नियम 2019 छत्तीसगढ़ नर्सिंग पाठ्यक्रम, उसको ध्यान से देख लेना है, पढ़ लेना है। इसमें देखिए नोट करके दिया है, सभी शासकीय व निजी नर्सिंग महाविद्यालयों प्रशिक्षण केंद्रों में आवंटन संचालनालय चिकित्सा शिक्षा द्वारा गठित काउंसलिंग समिति द्वारा किया जाएगा। अतः प्रवेश संबंधी कार्रवाई हेतु किसी भी व्यक्ति या संस्था के धोखे में नहीं फंसे। ठीक है, जो काउंसलिंग होगा वो ऑनलाइन होगा और संचालनालय के वेबसाइट में होगा। ठीक है, संचालनालय द्वारा किया जाता है काउंसलिंग, तो आपको वेबसाइट को देखते रहना है। इसमें देखिए ये जो वेबसाइट है C G D M E dot co dot in, इसमें पूरी जानकारी मिलेगी। तो काउंसलिंग संबंधी समस्त प्रक्रिया की जानकारी विभागीय वेबसाइट इसमें उपलब्ध रहेगी, अतः वेबसाइट के नियमित अवलोकन करें। ठीक है, अब देखते हैं नियम। यहाँ पर देखिए संचालनालय चिकित्सा शिक्षा से संचालित पाठ्यक्रमों में पाठ्यक्रम के लिए न्यूनतम अर्हता है, कौन कौन सा क्वालिफिकेशन है। देखिए बीएससी पोस्ट बेसिक नियमित के लिए देखिए क्या है, जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी उत्तीर्ण या राज्य नर्सिंग परिषद में पंजीयन, ये दोनों चाहिए। और ये प्रशिक्षण अवधि दो वर्ष का रहता है। परीक्षा एजेंसी देख सकते हो आप लोग, संचालनालय चिकित्सा शिक्षा संचालनालय द्वारा अधिकृत एजेंसी द्वारा प्रवेश परीक्षा के आधार पर किया जाता है। इसके बाद है post basic diploma in clinical speciality, पंजीकृत नर्स जीएनएम या बीएससी, यह है एक वर्ष के लिए होता है। इसके बाद देखिए bsc nursing, ठीक है, बेसिक बोल रहे हैं कि bsc nursing है ये। तो देखिए परीक्षा बारहवीं में भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान एवं अंग्रेजी विषय में उत्तीर्ण तथा भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान एवं जीव विज्ञान तीनों विषय को जोड़कर न्यूनतम 45% प्राप्तांक के साथ उत्तीर्ण, ठीक है। S T S C O B C के लिए 40% है। अब ये जो कोर्स है ये चार साल का होता है, आप सभी को पता है। अब देखिए प्रवेश के लिए इसको ध्यान से देखेंगे। प्रवेश प्रवेश परीक्षा में न्यूनतम प्राप्तांक एवं प्रवीण सूची यानी जो मेरिट सूची है वो है, जैसे प्रवेश परीक्षा में न्यूनतम 20% अंक अर्हकारी प्राप्तांक होंगे, ठीक है, 20% अंक आपको लाना ही है तभी आप क्वालिफाई होंगे। तथा आरक्षित श्रेणी जैसे S T S C O B C हेतु क्या है 15% हो गए, 15% आपको प्राप्तांक लाना होगा। प्रवेश परीक्षा में अभ्यर्थी के प्राप्तांक के आधार पर मंडल अथवा राज्य शासन द्वारा अधिकृत परीक्षा संस्था योग्यता क्रम सूचियाँ या जो मेरिट लिस्ट है वो तैयार की जाएगी। और ऐसे निजी नर्सिंग महाविद्यालय या विद्यालय जो कि केंद्र शासन के द्वारा अल्पसंख्यक संस्थान के रूप में संचालित तथा मान्यता प्राप्त है, इन नियमों के अंतर्गत प्रावधिक आरक्षण के अतिरिक्त संबंधित अल्पसंख्यक समुदाय के लिए अतिरिक्त आरक्षण निर्धारित किया जा सकेगा। देखिए यह है काउंसलिंग के समय जो आवश्यक दस्तावेज है, डॉक्यूमेंट है, उसका लिस्ट है, देख सकते हो। आपको प्रवेश परीक्षा का जो प्रवेश पत्र है वो लगेगा, ठीक है, यानी कि जो bsc nursing आप लोग एग्जाम दिलाए थे व्यापम का, उसका एडमिट कार्ड आपको आप लोग रख लेना। इसके बाद उसका अंक सूची भी निकालेंगे, नेट से भी चलेगा, नेट वाला निकालेंगे तो दसवीं का अंक सूची लगेगा, बारहवीं का अंक सूची लगेगा और निवास प्रमाण पत्र लगेगा। अगर S T S C O B C वाले हैं तो जाति प्रमाण पत्र लगेगा। अगर भूतपूर्व सैनिक है या दिव्यांगजन है, ठीक है, या स्वतंत्रता संग्राम सेनानी है तो देख सकते हैं परिशिष्ट अनुसार प्रमाण पत्र नोट विकलांग हेतु अवधि एवं जारी करने वाले कार्यालय परिशिष्ट अनुसार प्रस्तुत करना अनिवार्य है यदि लागू हो तो। अब देखिए समीक्षा उपरांत यानी कि काउंसलिंग के उपरांत जैसे आपको महाविद्यालय में प्रवेश लेना है तो उस समय जो डॉक्यूमेंट है क्या क्या लगेगा आपको, आवंटन पत्र, ठीक है, काउंसलिंग होने के बाद आपको आवंटन पत्र मिलेगा, अलॉटमेंट लेटर, पाठ्यक्रम छोड़ने का बंध पत्र, ठीक है, आपको बॉन्ड लगेगा, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट और कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगेगा। उसके बाद चरित्र प्रमाण पत्र वही है, ठीक है। इसके बाद माइग्रेशन सर्टिफिकेट, यदि अन्य विश्वविद्यालय का छात्र है तो शपथ पत्र सहित समय प्रदान किया जा सकेगा। उसके बाद अगर गैप सर्टिफिकेट यदि लागू हो तो उसके बाद आधार कार्ड लगेगा, ठीक है। और पासपोर्ट साइज कलर, कलर अथवा ब्लैक एंड वाइट फ़ोटो चार प्रति जो कि एक ही नेगेटिव से बनी हो, और शुल्क, शिक्षण शुल्क और नॉन गवर्नमेंट शुल्क, ठीक है। तो ठीक है बच्चों, आज का वीडियो यही था। आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही काउंसलिंग, काउंसलिंग का नोटिफिकेशन आएगा आपको जानकारी इस चैनल के द्वारा दी जाएगी। तो काउंसलिंग में भी एक अगस्त से शुरू हो सकता है, लेकिन अभी कोई फिक्स डेट नहीं आया है, ठीक है, नोटिफिकेशन नहीं आया है काउंसलिंग के लिए। जैसे ही कार्यक्रम आएगा काउंसलिंग का, ठीक है, आवंटन कार्यक्रम, तो इसमें जानकारी दी जाएगी, ठीक है बच्चों। तो आप लोग कमेंट करके बताइए आप लोगों का कितना रैंक है, कितना नंबर लाए हो।